तो आज है बेकी लिंच का बर्थडे तो सबसे पहले Happy Birthday Becky Lynch को। सैंतीस साल की बेकी लिंच हो चुकी हैं एंड अपने WWE करियर में कम टाइम में उन्होंने बहुत तगड़ी चीज़ें अचीव करी हैं, लेकिन वो कल जो है रॉयल रंबल जीत नहीं पाई। लेकिन वेल जो भी हो, आज है बेकी लिंच का बर्थडे तो आप भी कमेंट के अंदर Happy Birthday Becky Lynch लिख देना। एंड फिर एक बार बेकी लिंच को कांग्रेच Happy Birthday एंड देखते हैं क्या चीज़ें उनके साथ होती रेसलमेनिया में। खैर, सबसे पहले Alexa ब्लिस की बात करते हैं तो Alexa ब्लिस का हमें रिटर्न तो दिखाई नहीं देता रॉयल रंबल में, लेकिन वो बैक स्टेज के ऊपर थी। पी डब्ल्यू इंसाइडर की अपडेट है एंड इनका कहना है कि Alexa ब्लिस रॉयल रंबल के बैक स्टेज पर थी। तो ये फिलहाल कुछ बातें जो कि बताई गई है फाइटफुल से पी डब्ल्यू इंसाइडर की ओर से कि Alexa ब्लिस बैक स्टेज पर थी। अब क्या वो चीज़ें करने आई थी ये तो खैर पता नहीं, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ बातें। खैर निकी बेला एंड ब्री बेला यानी Bella Twins की बात करते हैं तो इन्होंने इन्हीं सभी Controversy के बारे में बात करी है विंस मैकमैहन की। एंड इन्हीं सभी Controversy के रिगार्डिंग वो जो है Twitter पर इंस्टाग्राम पर जो है फ़ोटो डालती, वहाँ पर अपना ओपिनियन कहती कि वो कहती है कि ये इनको बिल्कुल भी चीज़ पसंद नहीं आई है एंड ये सारी जो सारी चीज़ें हुई हैं। एंड आखिर में इनका यही कहना है कि जो WWE के अंदर वुमेंस या फिर जो भी काम करती है जिस भी फील्ड के अंदर वो सेफ़ रहे एंड सभी जो है सेफ़ एंड सिक्योर रहे, यही कुछ उनका कहना है। तो ये फ़िलहाल कुछ जो है Bella Twins बात करती हैं। एंड अभी रिसेंट में आपको पता है ब्रॉक लेसनर का भी इसके अंदर नेम आया था, विंस मैकमैहन के रिगार्डिंग ये सारी स्टोरी निकल के आई थी। तो इसके रिगार्डिंग ये फ़िलहाल कुछ Bella Twins का कहना है। एंड आप देख ही सकते हो कि किस तरीके से अब ब्रॉक लेसनर के प्लान्स भी सारे कैंसिल हुए हैं इस चीज़ के कारण। तो ये फ़िलहाल कुछ इस पर Bella Twins अपना ओपिनियन देती है। खैर Kevin Owens की बात करते तो Kevin Owens Injured थे एंड इसी के साथ वो अपने रॉयल रंबल मैच के अंदर भी कम्पीट करते हैं। बताया जा रहा है कि Kevin Owens ने जो अपना मैच दिया उसके अंदर उनका लेग फ्रैक्चर था एंड उसी फ्रैक्चर्ड लेग के साथ उन्होंने लोगन पॉल के साथ मैच में कम्पीट किया एंड इसके बावजूद भी काफ़ी अच्छा मैच दिया, तो काफ़ी कमाल का Kevin Owens ने मैच भी दिया। ये फ़िलहाल कुछ बात है एंड अगर उनका पैर जो ठीक होता तो मे बी मैच के काफ़ी अच्छे स्पॉट भी हमें कुछ दिखाई देते। तो ये फ़िलहाल बातें हैं एंड Kevin Owens फ्रैक्चर होने के बावजूद भी उन्होंने इस मैच के अंदर कम्पीट किया था। ये फ़िलहाल कुछ अब जाकर बातें पता चली हैं कि Kevin Owens ने एक फ्रैक्चर्ड लेग के साथ अपना मैच रेसल किया था। अब पता नहीं उनको भी कितना रिकवरी के लिए टाइम लगने वाला या फिर क्या एक नॉर्मल ही एक इंजरी वगैरह है। खैर इसके बारे में कोई और अपडेट आती तो वो आपको मैं बता दूंगा, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ अभी के रिगार्डिंग बातें आई थी कि Kevin Owens फ्रैक्चर्ड लेग के साथ रॉयल रंबल के अंदर रेसल कर रहे थे। वेल बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि जुड़ी है इस बार रिया रिप्ली के बारे में। तो रिया रिप्ली के रेसलमेनिया के प्लान्स क्या होंगे, तो बताया जा रहा है कि एलिमिनेशन चेंबर के अंदर होने वाला है एक विमेंस का एलिमिनेशन चेंबर मैच एंड जो भी जीतेगा वो रिया रिप्ली को फेस करेगा विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए रेसलमेनिया में। तो विमेंस का जो एलिमिनेशन चेंबर मैच होगा वो होने वाला है विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए एंड जो भी जीतेगा वो रिया रिप्ली को फेस करेगा। तो ये फिलहाल कुछ बातें निकल करके सामने आ चुकी है। खैर आखिर में हम लोग बात करते हैं रेसलमेनिया की, तो क्या सारे प्लान्स चेंज हो चुके हैं वेल, आज के थोड़े से रॉ के बारे में कुछ बातें करूं तो आज के रॉ के अंदर सी एम पंक आते हैं एंड सी एम पंक इस वाले चीज़ को अनाउंस करते हैं कि वो इंजर्ड है, उनका जो आर्म है वो इंजर्ड हो चुका है रॉयल रंबल के दौरान एंड इसीलिए वो जो अब रेसलमेनिया को भी मिस करने वाले हैं। तो देखो इसके बारे में क्या अपडेट है। पहले पी डब्ल्यू इंसाइडर ने इस चीज़, इस वाले चीज़ को कंफर्म किया था एंड उनको सर्जरी भी करना, करवानी पड़ेगी इसकी एंड आठ से बारह हफ्ते भी उनको लग सकते हैं या फिर छः से आठ महीने या फिर मैक्सिमम जो है लग सकते हैं, छः महीने लग सकते हैं उनको इंजरी के कारण। ये फ़िलहाल कुछ रिपोर्ट का बताया जा रहा है। एंड दूसरी तरफ हमने मेन इवेंट के अंदर क्या चीज़ देखी कि जो अपने मेन इवेंट नहीं बल्कि रॉ के अंदर क्या चीज़ देखी कि सेथ रॉलिंस जो है कोडी रोड्स को कन्विंस कर रहे कि वो रोमन रेंस की चैंपियनशिप को ना चैलेंज करे, वो उनकी चैंपियनशिप के लिए चैलेंज करे जो कि सभी ने मिलकर इस चैंपियनशिप को बनाए हैं। एंड सेथ रॉलिंस कहते हैं कि रोमन रेंस उस चैंपियनशिप को कभी लेकर भी आते नहीं, तुम उस चैंपियनशिप को जीतना चाहते हो। एंड खैर इसी चीज़ को सेथ रॉलिंस पॉइंट आउट करते हैं एंड कोडी रोड्स को एक तरीके से वो कन्विंस करने का सोचते हैं। तो ये फ़िलहाल एक मे बी एंगल थोड़ा बदल सकता है। एंड अब सी एम पंक तो रेसलमेनिया का पार्ट होंगे नहीं, ब्रॉक लेसनर के बारे में कोई चीज़ पता नहीं है, कोडी रोड्स का भी फिलहाल जो है कंफर्म कोई चीज़ नहीं है। एंड अगर कोडी रोड्स में भी सेथ रॉलिंस के साथ जाते हैं मैच के लिए तो then Roman Reigns and Rock की पॉसिबिलिटी काफ़ी काफ़ी हाई हो जाएगी। लेकिन इसी के रिगार्डिंग जो है यहाँ पर अपडेट आई है एंड अपडेट का ये कहना है कि WWE ने जो है कुछ ड्रास्टिक चेंज करे हैं रेसलमेनिया के प्लान्स के अंदर। रेसलिंग ब्लॉग का कहना है कि Wrestlemania 40 के अंदर WWE ने एक WWE को एक स्पेशल प्रीमियम लाइव इवेंट बनाना है, लेकिन कुछ ड्रास्टिक इसके अंदर चेंजेस किए हैं, कुछ ही स्पेसिफिक प्लान्स के अंदर जो कि डेवलप किए हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है सारी चीज़ें ट्रैक पर WWE लाने वाली है, सब सभी चीज़ें ट्रैक पर है, ऐसा कुछ इनका कहना है। अब पता नहीं क्या चीज़ें WWE करने वाली है। एंड इसी के रिगार्डिंग इन सभी जो है बड़ी चीज़ें हो रही है, क्या हो सकता है रेसलमेनिया के अंदर सेथ रॉलिंस का, रोमन रेंस का, कोडी रोड्स का, सी एम पंक का, the rock का, इसके रिगार्डिंग आपको आज या फिर कल चैनल के ऊपर वीडियो के अंदर सारी बातें हम लोग करेंगे। एंड वेल फिलहाल आज के कुछ वीडियो के अंदर अपडेट्स थी। फिलहाल आज के वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।